हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Youduct study में। पिछली वीडियो में हमने अपनी Real numbers की एक्सरसाइज 1.1 के थ्री क्वेश्चंस कर लिए थे। तो आज बकाया के जो क्वेश्चंस थ्री सॉरी टू या थ्री क्वेश्चंस रह गए हैं वो हम करेंगे। और पिछली वीडियो में मैंने आपको three questions have been solved in previous video. पिछली वीडियो में मैंने आपको सॉल्व करा दी है, जैसा कि आप जानते हैं। तो आज हम उन नेक्स्ट क्वेश्चंस की बात करेंगे। एक्सरसाइज चल रही है और चैप्टर कौन सा चल रहा है हमारा? Real numbers. Real numbers की बात कर रहे हैं आजकल हम अभी इन क्लासेस में। और कौन सा टॉपिक चल रहा है? टॉपिक हमारा है, टॉपिक को याद रखना है, यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम, ये हमारा टॉपिक चल रहा है। तो हमने पीछे तीन क्वेश्चंस की बात कर ली थी, आज हम क्वेश्चन नंबर थर्ड पे चल रहे हैं। थर्ड क्वेश्चन में कहता है कि किसी किसी परेड में किसी परेड में 616 सदस्यों वाली एक सेना एक सेना की टुकड़ी को बत्तीस सदस्यों वाले एक आर्मी बैंड के पीछे आर्मी बैंड के पीछे मार्च करना है मार्च करना है। और फिर कह रहा है दोनों समूहों को समान संख्या समान संख्या वाले स्तंभों, समान संख्या वाले स्तंभों में मार्च करना है, मार्च करना है। उन स्तंभों, उन स्तंभों की अधिकतम संख्या निकालनी है हमारे लिए, संख्या निकालिए। तो इसमें कुछ नहीं करना है हमारे लिए, सिंपल एचसीएफ फाइंड करना है। सॉल्यूशन में क्या आएगा इसका, 616 और 32 का एचसीएफ निकालेंगे इसमें, क्योंकि ये पूछ रहा है कि अधिकतम संख्या वो भी समान रहनी चाहिए, तो समान हम दोनों का फैक्ट एचसीएफ निकाल देंगे, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर 32 और 16 60 का, सिक्सटीन, सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन का निकालेंगे एचसीएफ। तो एल्गोरिथम लगाएंगे, स्टेप वन चलेंगे बाई यूक्लिड्स, यूक्लिड्स लगा के कर देंगे इसको। तो यूक्लिड्स से हमें ये यूक्लिड्स लगा के इसे फाइंड करना है। तो 32 से हम डिवाइड करेंगे सिक्सटीन, सिक्स हंड्रेड सिक्सटीन को। अब इसमें क्या करेंगे, लगभग ये, अ, बत्तीस, तीन दूनी छः और तीन धाम तीस और तीन सौ हो रहा है, तो ये दुगना लगभग एक कम 19 चला जाएगा, ये 19 चला जाएगा तो कितना निकल के आएगा 32 और 19, दोनों में अट्ठारह, आठ, दो, नौ, तीन, सत्ताईस और एक अट्ठाईस, दो तीन, आठ, दस, सिक्स, छः सौ आठ, तो आठ से बचा हमारा। स्टेप वन हो जाएगी हमारी छः सौ सोलह equals to thirty two into nineteen plus आठ। Here R is not equals to zero. So step two जाएंगे हम। स्टेप टू में क्या करना है हमारे लिए, एट से डिवाइड करेंगे थर्टी टू को, तो क्या निकल के आएगा आठ चौके बत्तीस, और ये पूरा पूरा कैंसिल हो गया। आठ चौक बत्तीस, तो बत्तीस इक्वल्स टू आठ गुणा चार plus zero. Here R equals to, R equals to कितना हो जाएगा जीरो। तो H C F of thirty two and six hundred sixteen is equals to eight, ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में क्या कर रहा है, यूक्लिड विभाजन प्रमेय का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक, धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक m के लिए थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप में होता है। तो इस क्वेश्चन को मैं कह रहा था थर्ड टाइप का क्वेश्चन बनता है, तो वो यही क्वेश्चन है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को किस, कैसे करना होता है, तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे लिखा है थ्री एम प्लस वन, ये लिखा है थ्री एम, तो ये हमारा क्या हो गया थ्री डिवाइजर। यूक्लिड्स लगाएंगे बाई यूक्लिड्स, इसको करना है यूक्लिड्स से, तो यूक्लिड्स लगा के करेंगे इसको। बाय यूक्लिड्स हमारा थ्री क्या है डिवाइजर, अब डिविडेंड हम उसको x मान लेंगे, इसमें एक x मान लेते हैं। अब यहाँ क्या आएगा क्वोटेंट, यहाँ क्या आएगा थ्री क्यू, रिमाइंडर क्या बचा r। तो फॉर्मूला हमारा क्या बना यूक्लिड्स का, three sorry x equals to three into Q plus R, ये हमारा फॉर्मूला बन गया। अब हम यहाँ पे मान लेते हैं, माना x कोई धनात्मक पूर्णांक है, तो हम क्या लिख सकते हैं, x equals to three Q और x equals to three Q plus one. अब इनका स्क्वायर क्या होगा, स्क्वायर हम करना चाहें, इस पहले वाले का करते हैं तो स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, x square equals to three Q का स्क्वायर, तो कितना निकल के आएगा नाइन क्यू स्क्वायर। अब नाइन क्यू स्क्वायर निकल के आया तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, थ्री और थ्री क्यू का स्क्वायर। अब उसने साफ साफ कर रखा है ये थ्री क्यू स्क्वायर एक्स जो एम जो है कोई भी पूर्णांक हो सकता है, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं three M, three M Q जो है कोई भी पूर्णांक हो सकता है, तो हम इस क्यू को इतना थ्री क्यू स्क्वायर मान लेते हैं, तो कोई भी पूर्णांक हो सकता है, हमें पता नहीं है तो हम मान लेते हैं थ्री क्यू स्क्वायर होगा, तो उसको हमने थ्री क्यू थ्री एम लिख दिया। अब ऐसे ही इसका वर्ग निकालेंगे दूसरे का, तो x square equals to three Q plus one का स्क्वायर करेंगे। अब इसका फॉर्मूला खोलेंगे तो क्या कितना हो जाएगा, nine Q square plus one plus six Q, ये हमारा निकल के आएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो इसमें से क्या जाएगा, थ्री कॉमन ले लिया मान लीजिए इसमें से और इसमें से। अब थ्री कॉमन लिया तो कितना बचा यहाँ से तीन, three Q plus two Q, ये हमारा यहाँ से बच गया थ्री क्यू। अब क्या करेंगे तो थ्री क्यू स्क्वायर बचेगा यहाँ से प्लस यहाँ से वन रह गया। अब ये हमारे लिए मान लेते हैं हम कोई भी पूर्णांक, तो, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं थ्री एम प्लस वन, तो ये हमारा इस टाइप से सॉल्व हो जाता है, ये इस टाइप का भी क्वेश्चन। अब एक्सरसाइज का हमारा जो लास्ट क्वेश्चन है उसमें बनता है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेय का प्रयोग करके दिखाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का घन nine M, nine M plus one and nine M plus eight के रूप का होता है। तो सिंपली इसको करना किससे हमें, यूक्लिड्स से। साफ साफ कह रखा है यूक्लिड्स विभाजन प्रमेय का प्रयोग करके। तो इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले हमारा डिवाइजर क्या है, अब यहाँ पे nine m, nine m plus one, nine m plus eight दे रखा है। हम यहाँ पे अपना केस को थोड़ा कम करने के लिए इसके फैक्टर्स ले लेंगे। इसका फैक्टर क्या हो जाएगा, थ्री, और इससे डिवाइड किसको करना है हमें, एक्स मान लेते हैं, कोई भी, कोई भी पूर्णांक हो सकता है धनात्मक, और ये क्वोटेंट हो गया, और थ्री क्यू बचा क्या रिमाइंडर are. तो क्या बना फॉर्मूला हमारा, x equals to three into q plus r, ये बन गया। अब स्टेप वन में हम क्या करेंगे, स्टेप वन जो इसकी होगी, स्टेप वन हटाइए, फिर लेट करेंगे, माना x equals to, फिर मान लेंगे हम थ्री क्यू हो जाएगा। तो सबसे पहले हम x equal to three q रखेंगे, फिर इसका क्या निकालेंगे, घन, दोनों पक्षों में घन करेंगे, घन करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स क्यू इक्वल्स टू सत्ताईस क्यू क्यूब। अब इसका एक्स क्यूब इक्वल्स टू कितना निकल के आएगा, हम इसको नाइन कर लेते हैं इसका फैक्टर, और यहाँ क्या रह जाएगा थ्री क्यू स्क्वायर। इसको क्या लिख सकते हैं हम, नाइन तो हमारा डिवाइजर हो गया। अब अब ये हमारा कोई भी पूर्णांक हो सकता है, तो हम क्या इसको क्या लिख दें, एम, नाइन एम हो गया। अब बात करते हैं स्टेप टू की, ये स्टेप वन मान लेते हैं। अब स्टेप टू की बात करते हैं, तो स्टेप टू में माना x equals to three q plus one, इसके अकॉर्डिंग नाइन इसका थ्री का फैक्टर हो गया, और ये वन का वन प्लस वन ऐसे ही रहने दिया। अब इसका करेंगे क्यूब, तो इसका क्या निकल के आएगा, थ्री क्यू का क्यूब प्लस वन का cube plus three into three q plus one three a plus b, ये निकल के आता है। तो सिंपली इसको अगर मैं सॉल्व करके लिखूं, आप सॉल्व कर लेना, three seven twenty seven q q हो जाएगा और plus twenty seven q square plus nine q plus one. अब यहाँ से मैं क्या कॉमन ले सकता हूँ, यहाँ से नाइन कॉमन ले सकता हूँ, नाइन नौ तीन सत्ताईस plus three q square plus q, इसको ऐसे ही रहने दिया, प्लस वन। तो ये हमारा कोई भी पूर्णांक हो सकता है, तो इसको मैं नाइन एम कर दूंगा, प्लस वन हो जाएगा। यहाँ पे लिख देंगे जहाँ three q cube plus three q square plus q equals to m, ऐसे यहाँ लिख देंगे जहाँ Three q cube equals to m. ऐसे ही यहाँ तक ये सेकंड स्टेप की बात होती है। अब हम थर्ड स्टेप की बात करते हैं, स्टेप थर्ड की बात करते हैं तो इसमें क्या होगा, स्टेप थर्ड इसमें मानेंगे माना x equals to three q plus two. अब दोनों पक्षों में घन करने पर तो क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब इक्वल्स टू उसी के अकॉर्डिंग फार्मूला खोल लेंगे इसका थ्री क्यू प्लस टू का होल क्यूब का, तो फार्मूला निकल के आएगा हमारा, जो निकल के आएगा twenty seven q cube plus fifty four q square plus thirty six q plus eight. अब यहाँ से हम क्या ले लेंगे, नाइन, नाइन का फैक्टर बनाना है हमारे लिए, नाइन डिवाइजर रखना है, तो यहाँ से नौ तीन सत्ताईस, नौ छक चौवन प्लस नौ चौक छत्तीस प्लस एट। तो ये क्या हो गया हमारा पूरा, इसको मैं कोई भी फैक्ट, कोई भी धन पूर्णांक हो सकता है ये, तो इसको मैं एम कह देता हूँ प्लस एट। अब यहाँ भी लिख देंगे जहाँ three q cube plus six q square plus four q plus four q equals to m. तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन जो है इस टाइप से प्रूव हो जाता है। तो दोस्तों आज हमारी एक्सरसाइज 1.1 Real numbers की एंड हो जाती है और आप मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी बताएं जिससे उनकी हेल्प हो सके, क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है अभी, पढ़ाई संस्थालय जो संस्थाएं वो नहीं खुल रही हैं, तो इसी के माध्यम से उनकी पढ़ाई हो सकती है। और तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, और कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं कोई भी अगर दिक्कत हो तो। नमस्कार।